कि नमस्कार नीटिंग एंड क्रोसे टिटोरियल में आपका स्वागत है आज मैं यह सिंगल कलड़का यह डिजाइन आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूं कि यह डिजाइन बहुत ही आसान है आप इसे जेंट स्वेटर में डाल सकते हैं यह चार फंदों का डिजाइन है और चार सलाइयों में बनता है इसे बनाने के लिए पहली स्लाइ में यह पहला दो फंदा हम उल्टा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे उसके बाद इन दोनों फंदा को मिला करके इस तरह से एक सिधा फंदा, फिर उसके बाद ये पहले वाले फंदा में स्लाइड डालेंगे और एक सिधा फंदा बुनेंगे, इस तरह ये दो फंदा हो जाएगा, उसी तरह फिर इन दोनों फंदों को भी पहले दोनों को मिला करके एक सिधा फंदा उसके बाद ये पहले वाले फंदे में को हम बुनेंगे सिधा उसके बाद फिर दो उल्टा दागा पीछे करेंगे फिर इन दोनों को मिला करके एक सिधा फंदा फिर पहले वाले फंदा को बुनेंगे उसी को रिपीट करेंगे धागा आगे दो उल्टा धागा पीछे दोनों को पहले इस तरह से एक फंदा फिर ये पहले वाले फंदा में को सिधा बुनेंगे ये दो फंदा उल्टा बुन लेंगे दूसरी से लाये उल्टे तरप से ये पहला दो फंदा जो इदर उल्टा बुनने थे अभी सीधा बुनेंगे दागा आगे करेंगे अब यहां ध्यान देना है कि यह चार फंदा वमारा उल्टा है तो नॉर्मली उल्टा हम इस तरह से बुनते हैं फंदा इस तरह से डालते हैं लेकिन इस में हम फंदा नीचे से डालेंगे यह देखिए इस तरह से एक, दो, तीन, और यह चार, धागा पीछे करेंगे, दो सीधा फंदा, धागा आगे करेंगे, यह नीचे से फंदा डालना है, इसमें, इस तरह यह चार उल्टा, दो सीधा, धागा पीछे, यह तीसरी स्लाई है, तीसरी स्लाई में, यह पहला दो फंदा, उल्टा, धागा पीछे करेंगे, यह देखिए, फंदा नीचे से डालने से, यह फंदा जो है, इस तरह से हो गया, अब इन दोनों फंदा को, यह किनारे वाला फंदा है, इसको पहले हम, तीसरी स्लाई में, पहले इसे हम सिधा बुन लेंगे, और यह बीच का दोनों फंदा है, उसको हम, पहले इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, उसके बाद, फिर पहले वाले फंदे को बुनेंगे, फिर यह किनारे का फंदा सिधा बुनेंगे, इसी तरह यह चार फंदे का ही टी जाइन है, दो उल्टा, कि का फंदा सिधा अन्म, जाग हिसा है, बादू मैं दोनेंगे का प्रिस का बुनेगे, इसी तरह मैं अजसेा बुने का इस दोना सिधा बुनेखे, ऑल्सक्तक्त का बुनेंगे, झमेंगे, लग उल्टे तरप से फिर उसी तरह ये दो फंदा सीधा दागा आगे करेंगे ये चार उल्टा फंदा नीचे से ये फंदा इस तरह से डालेंगे दो सीधा इसी तरह ये पुड़ी सलाई हम बनाएंगे ये देखे ये पांच में सलाई है पांच में सलाई हम पहली सलाई की तरह ही रिपीट करेंगे डिजाइन को इन दोनों फंदा को मिला करके एक फंदा फिर पहले वाले पंदे को बुनेंगे आई में स्चाप अग्शे पंदा लाओ दोनों फंदा आई डिंगा झाल इस रिंगे उन्माग जसे बूल कर आई यगगे अबट फंदागे इसी तरह यह पूरी स्लाई बनाएंगे। एठ देखिए पहली स्लाई की तरह ही आम पाट्वीं स्लाई बनाये हैं। फिर, सात्मीं स्लाई भी तीसरी तरह बनाएंगे। ये पहला फंद्सिधा पुन लेंगे। और इन दोनों को मिला कड़के पहले एक फंदा फिर पहले वाले फंदा को बुनेगे फिर ये बाद वाला फंदा सीधा भुन लेंगे जैसे तीसular CGI हम बनाया थे उसी तरह ये 3 जार मत्रों भी बनाएंगे इसी तरह यह डिजाइन बनेगा बहुत ही आसान डिजाइन है उमीद है आप लोगों को जरूर पसंद आएगा